Welcome to my YouTube channel Language Legacy. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे alfredlordtennyson की famous poem Crossing The Bar को, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं पोएम की कुछ इंपॉर्टेंट बातें। दोस्तों, इस पोएम को पोएट ने अपनी डेथ से तीन साल पहले 1889 में लिखा था। पोएट इस पोएम में अपनी डेथ के बारे में बात कर रहे हैं और इस पोएम की सेंट्रल थीम भी डेथ है। दोस्तों, ये पोएम एक एलिजी पोएम है। इस पोएम के अंदर पोएट ने कुछ मेटाफर्स का भी यूज़ किया है, जैसे कि sea is metaphor of death and afterlife and pilot is metaphor of God. दोस्तों, इस पोएम के अंदर टोटल चार स्टेंजा हैं और हर स्टेंजा में चार लाइंस हैं। टोटल सिक्सटीन लाइंस की ये पोएम है। इस पोएम के अंदर पोएट ने A B A B rhyme scheme का यूज़ किया है। alfredlordtennyson दोस्तों बहुत ही फेमस ब्रिटिश पोएट थे, जिनका जन्म 1809 इंग्लैंड में हुआ था और डेथ 1892 में हुई थी। दोस्तों, उनके कुछ फेमस वर्क में इन मेमोरियम, लेडी शैलोट एटसेट्रा शामिल हैं। दोस्तों, जिस सैंड बार की इस पोएम में थ्रू आउट डिस्कशन हुआ है, वो सैंड बार कुछ इस तरीके का दिखता है। जो आपको इस सैंड का पाथ इस, अ, स-, अ, सी के बीच में दिख रहा है, उसी को सैंड बार कहा जाता है। दोस्तों, बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं अपनी पोएम Crossing The Bar को। दोस्तों, इस पोएम का फर्स्ट स्टैंजा है सनसेट एंड इवनिंग स्टार। सूरज डूब रहा है और आसमान में इवनिंग स्टार यानी वीनस दिख रहा है। यहाँ पर पोएट अपने आप से बात कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि दिन खत्म होने को आया है और अब ये टाइम रेस्ट यानी डेथ का है। And one clear call for me, और मेरे लिए यह शायद एक लास्ट या क्लियर कॉल है, यानी पोएट शायद वेट कर रहे हैं किसी कॉल का या मैसेज का उनके लिए। And may there be no mourning of the bar, और मैं चाहता हूँ इस बार पर कोई भी मेरे लिए उदास ना हो। When I put out to sea, जब मैं समुद्र में जाऊँ। दोस्तों, इस स्टैंजा का मतलब है कि ये आवाज़ शायद भगवान या गॉड की है जो कि पोएट को बुला रही है, यानी पोएट की अब डेथ होने वाली है और इस बार को छोड़कर यानी इस धरती को छोड़कर अब वो सी में जाने वाले हैं, यानी वो मरने वाले हैं। बार यानी दोस्तों धरती और सी यानी दोस्तों जो उनकी डेथ के बाद की जो लाइफ है, और धरती जहाँ पर कि उनके अपने लव्ड वन और रिलेटिव्स रहते हैं, वो नहीं चाहते हैं, यानी पोएट नहीं चाहते हैं कि जब उनकी मृत्यु हो तो उनके लव्ड वन या रिलेटिव्स किसी भी तरीके का शोक मनाएँ या उनके लिए सैड हों, बल्कि वो चाहते हैं कि उनको वो आराम से गुड बाय करें, एक अच्छी फेयरवेल दें। सेकेंड स्टेंजा में पोएट कहते हैं but such a tide as moving seems asleep, मैं चाहता हूँ मुझे ऐसी लहर बहा के ले जाए जो बहुत ही स्लो गति से आगे बढ़ती हो, जैसे कि मानो वो लहर सो रही हो। Too full for sound and foam, यानी उस लहर में पानी की क्वांटिटी इतनी ज़्यादा हो कि ना तो वो कोई आवाज़ करे और ना उसमें किसी भी तरीके का फोम यानी झाग बने, यानी उस लहर का उस सैंड बार पे कोई असर ना हो। दोस्तों, सैंड बार यानी उनके लोगों पे जो कि, अ, उनकी डेथ के बाद रोएँगे या उनके लिए सैड होंगे।
When that which drew from out the boundless deep turns again home. दोस्तों बाउंडलेस डीप का मतलब गहराई होता है और इन दो लाइंस का मतलब है कि वो चाहते हैं कि ऐसा हो कि जब मैं अपने भगवान के पास यानी गॉड के पास जाऊं, यानी जब पोएट अपनी डेथ के बाद गॉड के पास जाएं और लौटें, लौटे मतलब कि अपने होम लौटे, यानी कि डेथ के बाद भगवान के पास उनकी जब आत्मा लौटे तो वो उनसे दूर नहीं रह जाएंगे। जो अभी उनके बीच में जो भी दूरी है वो डेथ के बाद वो दूरी नहीं रह जाएगी जब वो भगवान के पास चली जाएगी उनकी आत्मा। दोस्तों थर्ड स्टैंजा में पोइट कहते हैं ट्विलाइट एंड इवनिंग बेल, यानी कि शाम हो, हो गई है और चर्च में शाम की प्रार्थना की जो घंटियां हैं वो भी बजनी स्टार्ट हो गई हैं। And after that the dark, और पोइट कहते हैं उसके बाद यानी शाम के बाद अंधेरा छा जाएगा, यानी दिन खत्म हो जाएगा। And many there be no sadness of farewell, और पोएट चाहते हैं कि जब मेरी मृत्यु हो तो कोई भी मुझसे उदास होकर अलविदा ना कहे। When I embark, मेरी मौत पर लोग शोक ना मनाएं और ना ही दुखी हों। दोस्तों लास्ट स्टैंजा में पोएट कहते हैं for though from out are born of time and place, कि भले ही इस समय से इस प्लेस से बाहर मेरे को ये लहर टाइड बहा कर ले जाएगी, the flood may bear me far, मुझे ये लहर बहुत दूर बहा कर ले जाएगी, अपनों से दूर बहा कर ले जाएगी, but I hope to see my pilot face to face, लेकिन मेरे को ये उम्मीद है, ये होप है कि मैं अपने भगवान से, अपने गॉड से मिलूँगा फेस टू फेस, जिन्होंने मेरी ज़िंदगी को जितनी भी मुश्किल से मुश्किलें और हर्डल्स आई हैं मेरे रास्ते में, तो भगवान ने थ्रू आउट द जर्नी उनको पार करने में मेरी हेल्प करी है। When I have cross the bar, और ऐसा जब होगा जब मैं इस सी बार को यानी इस सी बार को क्रॉस करके पार करके आगे बढ़ जाऊंगा, यानी मेरी डेथ हो जाएगी, तब मैं अपने गॉड से मिलूँगा। दोस्तों अगर आपको ये पोएम समझ आई हो और अगर आपको मेरा ये समरी या नरेशन समझ आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, शेयर ज़रूर करिए and do like share comment to my YouTube channel Language Legacy. Thank you so much.